हूं मैं उपर बांगलादेश में शेख हसीना के स्टीफे के बाद भी हिंसा लगातार जा रही है बांगलादेश में अब हिंदू मंदिर और हिंदू के घर उपद रव्यों के निशाने पर आ गए हैं से की ऐसी तस्मीरें भी सामने आई हैं, जिन में कई मंद्रों में आग की लपनें दिखाई दे रही हैं जबकि कई हिंदू के घरों को भी निशाना बनाया गया है पंचगड़ में हिंदूğों की दुकानों और घरों पर हमला किया गया है एक ही जिले में 12 घरों को आग लगा दी गई है जबकि दिनाजपुर में 10 घरों को उपधर रव्यों ने चला दिया खबर है कि लक्ष्मीपुर में 300 लोगों ने 7 हिंदूों के घरों पर हमला बोल दिया उदर स्कॉन मंदर में भी तोड़ पोड का वीडियो जारी किया गया है स्कॉन ने दावा किया है कि कई मंदरों में आग लगा दी गई है तरड़े मिडेल नाइट में हमला हुआ इसकॉन मेहरपूर इसकॉन का प्रचार केंडर है वो अकनी शंग्जोग किया और लून्टन किया भांग्सुर किया जो रेफ रेपीट एक्शन बेटलियान बादर्स ऑर्गनेजेशन है वो फेलियोर है और सेना बाहिनी सब स्थान में कॉन्ट्रोल नहीं किया राजसबा में विदेश मंत्री एस जशंकर का बयान आया है बंगलादेश के हलात पर नजर बनाये हुए है बंगलादेश में मंदिर पार हमले हुए है जशंकर ने बात कही है बंगलादेश में जुलाई से हिंसा हुई है Mr. Chairman Sir, I rise to apprise this August house of certain recent developments pertaining to Bangladesh खag मेंवर औरेम्ब्स ओन खरववार, चाहर झाराझ कॉलत कॉन थेच्ड़न हैं तही झालिशन पॉे मेंड़र का लेची स्वेंगुति ज्डिस्टिटी जी ज्य रिरिणे से संहरे लेले लिज ट्वाइल स्थेंगेब उसेरी फॉन सेफ़ी इता प्लावाजा सब्देश ये पॉराज़ आताइटिस इन्याज़े पॉरूदेश इन्सेरी विडिए टॉरा तर्वला उकुर अपॉराज़िगा वी लिए। इन्सेरी भॉरुपराज जारिज राजस घौन फॉरूब इन्सेरी कर चाहन in the past period, allah we repeatedly counsell the restraint and urged that the situation be diffused through dialogue. Similar urgings were made to various political forces with whom we were in touch. Despite the Supreme Court judgment on 21 July, there was no let up in the public agitation. Various decisions and actions taken thereafter अल्जाब कर दो दोच्ट is एंगा को आटे अरूजश अवार दिख एंग मिलेवा फ्रूंट अजना लीजान, जा फिर ते थार्म प्रीमिनिस्ट शेख चानई मिलेवाज ठारिश दूब यह शेजू ब अट्रार र्वहा पूर्ष झाजिवाज अवलेडा एंग ऑनजाद प प्रेज़ अर्टाब कर्दारत्यू। चूड़े को उन्यूज जड़ में इतारोरीस की जचलेटि अचए तर्ट राय। र्टाइट। अर्ट अर्टिकॉरिटी अर्टिकॉर्ट्रेज के लिर अंशेट्ट और राटो इंजे अग्श्रेट अथेंपर्ट काफ। चलंग बनने होज्डी है ते ज्क जटेफिए टीर यह हम इनीं कित्वरी एक है अ के प्यवरदी से विलिले य्टि इन है टविखने हैं dulकाड़ी sisters अईनल जोग्या वेहर चेस्ट एवन इनधिए डिली. में ठीटेमाद एक इंटेब आवने लिए ले विए खोड़ आपाज आशन अचानल से अविछ आज ले बुट आप इन अविड आपाद आप इंडेशन आपर आप इंद्स आप इंदेवान कुछिछ इंट आप इंडिया आफ इन एक इंट विए इन जुला इंट आप इंट that the host government will provide the required security protection for these establishments. We look forward to the normal functioning once the situation stabilizes. Chairman, sir, we are also monitoring the situation with regard to the status of minorities. There are reports of initiatives by various groups and organizations to ensure their protection and well-being. We welcome that. But we will naturally remain deeply concerned till law and order is visibly restored. Our border guarding forces have also been instructed to be exceptionally alert in view of this complex situation. In the last 24 hours, we have also been in regular touch with the authorities in Dhaka. This is the situation as of now. I seek the understanding and support of the House in regard to sensitive issues regarding an important neighbor on which there has always been strong national consensus. Bangladesh. Bangladesh में रहने वाली एक हिंदू लड़की ने बताया कि आंदोलन के नाम पर कैसे कट्टरपन्ती हिंदू परिवारों को निशाना बना रहे हैं. हिंदू परिवारों को इस सहथ तक निशाना बराया जारा है ताकि वो देश छोड़ने को मजबूर हो जाए. मिजिल निये जावास्षो माई उल्टो दिख्थे के एशे आमार बाशार मुध्धे ठूके आमार बाभा एक जुन ब्याफशा करें. शेयतार ब्याफशार पोदीश्टान आमार भाई एक जुन डाक्तार छोटोका काच्छेले. टा चेमबर मुद्धे ए इंअ ऐ चेमबर मुद्धे बूके आमादे ठूर्रा भाईता चुन डाक्तारा कि्त चुराखे, आमार काका के मुषती शीलो। आमार भाई के खुस्ती शीलो। मने एक वनीन ूल्प बतत हाए। आपर मास यह तो निरुपाई होया दाराए देखते से घरे, फैन बोलें, खाबार जलें, जोग बोलें, एक्टा, एक्टा, ग्लास बोलें, कि चुराखे नाई, पीता ये भाईया यो लाई से, बाबा जातो टुकु पर्से छभीतु से, बाबारे मार्से, बाबार गाया पुआपर मास फ़टी से, बाबारा पुटा टान निरुपाई, आजकर इस हात्रों देर कार उने, एकर की देश चेरे निजर जाएगा, जोगे, छेरे की, आमने इंडिया पलाई जा बहीतामोंने कृते से समाई, क्यानों इंडिया जाबा, आमने शाधीन देशी बास कोरी हुदर बंगलादेश में हिंदूओं पर बढ़ते हमलों के बाद कुछ हिंदू भारत की तरफ पहुंच गए हैं इन लोगों ने बताया कि वहां पर उपद्रवी लगातार हिंदूओं को निशाना बना रहे हैं उनके घरों में घुसकर भी मारपीट की जा रही है इन लोगों ने बिगड़ते हालाद के बीच बारत सरकार से शिरण देने की भी अपील की है कि अभी बंगलादेश का माहोल कल बहुत खराब हो गया था फिर भी भी बंगलादेश की आमMeel ecosystem भागी लेकिन उसकी सब एंपीलों बहुत एंपी फिर नेटलों भागम नहीं पर अभी तक Leopard उम्हीं जोघ और सでもád है हम पहले ही घुष चुके है कल सुबा मॉनिंग में हम इंडिया घुष उस टाइम बहुत दंगा हंगामा हो रहा था बैनापुल में बैनापुल में प्राब्लेम है बंगलादेशी पासपोर्ट जितने भी लोग वह उधर से आ रहे थे तो मैंने समझा यहां निरापोद र करते हैं उन लोगों को आप इंडिया में हम लोगों को आश्राय दीजिए हम लोग बहुत तक्लीब में हैं हम अगर बंगलादेश में गये और जो लोग भी बंगलादेश में हैं प्रॉब्लम है हम लोगों का घर करोबार सब आख से जला दिया गया है बहुत प्रॉब्लम है बंगलादेश में ट्रैयरिज्ट अल्रेडी बी एन पी जमात गॉब्मेंट ओ लोग अभी ट्रैयरिज्टम कर रहा है शेख हसीना ने पी-एम पत से स्तीफा दे दिया उन्होंने बंगलादेश भी छोड़ दिया आप सवाल है कि आगे क्या होगा क्योंकि बंगलादेश अभी भी अश्चान्त है वहां लोग अभी भी पदर्शन कर रहे हैं और चारों तरफ आहा कार मचापू है आई आपको रिपोर्ट दिखाते हैं कि वहां पर हलात कैसे हैं पहला हथोड़ा बांगलादेश के जनक बंग बंधू की मूर्तिबर में दूसरा हथोड़ा बांगलादेश के लोक्तंत्र पर तीसरा हथोड़ा बांगलादेश की समूल व्यवस्थांanie चौथा हथोड़ा शेक हसीना सर्कार पर तस्वीरे हिला देने वाली है बांगलादेश के तिरपन सालों के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ राजधानी ढाका को खूब दिया गया हजारों की तादाद में लोग सलकों पर उतराई हिंसा का तांडों जारी है आर्मी बंदूग ताने खड़ी है दूसरी और अवाम मुठी बांधे नारे बुलंद कर रही है बोलियों की विसाथ बिच रही है अब तक तीन सौ लाशें गिर चुकी है हजारों लोग जख्मी हो चुके हैं पुलिस के सारन और एम्बोलेंस के शोर से धाका भूंज रहा है जो विद्रोही हैं वो तो जान हथेली पर उठाये घूम रहे हैं लेकिन जो आम लोग हैं घरों में दुपके हैं सैमे होए हैं देश का क्या होगा मुल्क को इस धदट्टी आग से कौन बचाये बांगलादेश उनमाद की आंधी में तिनकर सा बिखर रहा है बांगलादेश पहले इड़ दर इड़ तूटा अब दीवार दर दीवार ठह रहा है प्रधान मंत्री शेख हसीना के आवास गणभवन में हजारों की भीड भुस गए बेडरूम तक पर कबजा जमालिया हिंसा को देखकर शेख हसीना भाशन रिकॉर्ड करना चाहती थी लेकिन उन्हें ऐसा करने का मौका तक नहीं मिला बांगलादेश के पीम हाउस के बेडरूम में प्रधर्शनकारी को आराम परमाते देखा जा सकता है प्रधर्शनकारी को पीम हाउस के लॉन में भी टेहलते देखा जा सकता है भीड ने ग्रेमंत्री अजदू जमन खान के घर को भी आग के हवाले कर दिया शेख हसीना की पार्टी अवामी लीग के दफ्तर में गुसाई भीड ने आग लगा दिया बांगलादेश इस स्वक्त आक्रोश वाली जल्ती भट्टी बन चुका है जनता का गुस्सा सड़कों पर खूनी संग्राम में तब्दील हो गया है प्रधान मंत्री शेख हसीना ने पहले इस्तीफा दिया उसके बाद अपनी छोटी बेहन शेख रिहाना के साथ देश छोड़कर भाग खड़ी हुई अराजक्ता, अविवस्था, आक्रोश, आजजनी, आक्रामर और हिंसक होई भीड ने मुल्क को पतन के पाताल में पहुचा दिया है पूरा देश जल रहा है खोन, जख्म, लाशे और मातम के बीच देश की कमान आर्मी ने सम्हाल ली है आप कह सकते हैं कि बांगला देश में तकता पलट हो चुगा है चीफ आफ आर्मी स्टाफ वकार उस जमान में एलान कर दिया है कि वो सब सम्हाल लेंगे आमी समस्तो राजनेतिक दोलेर नेत्री बिंदो के एखाने आम अंत्रन करे छेलां ओनारा एखाने एशे छें, आमरा आटा शुन्दर आलोचना करे छी शेकाने आमरा शिल्धान दोनिये छी जे आकटा इंटरीम गॉब्मेंट आमरा फर्म करबो क्यूं बांगलादेश में लग गई बरबादी की आर्ट कैसे तबाह हो गई शेक हसीना की सरकार भीड ने क्यूं उखाडफें की चुनी हुई सरकार और सबसे बड़ा सवाल की बांगलादेश की कमान अब किस के हार आपको बनिंग बांगलादेश की हर एक डीटेल दिखा आपको बताएंगे कि कैसे शेक हसीना के खिलाब भड़ की भीड ने खानून को अपने हाथों में लेकर देश को जला डालने की कसम खाई लेकिन उसके पहले तस्वीरें जो पांगलादेश के अंधकार मैं भविश्च की गवाही है प्रदर्शन कारियों ने कई एहम रास्तों पर भी कपजा कर लिया है इंटरनेट को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है इस बीच मुखी विपक्षी पार्टी बीनपी के कार्यकरता बड़ी संख्या में सड़कों पर उतर आए हैं और जोबोल लीग के कार्यकरताओं ने उनका विरोध किया जिसके बाद तोनों पक्षों के भी जड़प हुई राजधानी ढाका सहे देश भर में सेना त्रैनात कर दी गई है सड़कों से पुलिस को हटा दिया गया है बंगलादेश में हिंस्ता की शुरुआत जुलाई में हुई थी और इसी दौरान पदर्शन की अगवाई कर रहे छे लोगों को डिटेक्टिव ब्रांच ने सेफ रखने के नाम पर छे दुनों तक बंधग बना कर रखा था बताया गया है कि लोगों से अंदूलन वापस लेने का वीडियो जबरन बनवाया किया लेकिन जब मामला खुला तो लोगों का गुस्सा और भड़क गया देश भर में कर्फ्यू लगा दिया गया है स्कूल, कॉलेजों और मार्केटों में तीन दिन के छुट्टी का अलान कर दिया गया है हिंसा को देखते हुए कई ट्रेनों का ओपरेशन अगले आदेश तक रोग दिया गया है कपड़ा फैक्रियों में भी ताला लग गया है पुलिस ने लोगों को जहां तक हो सके घरों में रहने को कहा है कोट भी बंद कर दिये गया है सुप्रीम कोट के आदेश में कहा गया है कि बंदी के दोरान बहुत जरूरी मामलों में ही सुनवाई की जाएगे इसके लिए चीफ जस्टिस एमर्जेंसी बेंच का गठन करेंगे बंगलादेश में छात्रों का विरोध प्रदर्शन पेचले महीने एक विवदास पर नौकरी कोटा योजना के खिलाब शुरू हुआ था विरोध प्रदर्शन अब सरकार विरोधी आंदोलन में बदल गया है आंदोलन कारियों ने नर्सिंग गड़ी जिले में शेक हसीना की पार्टी आवामी लीग के छे कारेकरताओं को मॉब लेंचिन कब मार डाले रिपोर्ट्स के मुताबिक दोपहर में प्रदर्शन कारियों ने जुलूस निकाला था जिससे आवामी लीग के कारेकरता नाराज हो गया उन्होंने प्रदर्शन कारियों पर भोली बारी की जिसमें चार लोग घायल हो गया इससे नाराज़ होकर प्रदर्शन कारियों ने पलटवार किया अवामी लिग के कार्यकर्था दर कर एक मस्जिद में छिप गए जहांसे निकाल कर उनकी पिटाई की गए जिसमें 6 कार्यकर्था मारे गए इसके पहले सिराज कंच शहर में प्रदर्शन कारियों ने रविवार को पुलिस टेशन पर हमला कर दिया उन्होंने पुलिस कर्मियों को मारा, वहां आग लगा दिया इस हमले में 13 पुलिस कर्मी मारे गया जुलाई में ही बांगला देश में हिंसा शुरू हो गई थी पेचले महीने विरोध प्रदर्शन को लीड कर रहे 6 लोगों को डिटेक्टिब ब्रांच ने सेफ रखने के नाम पर 6 दिनों तक बंधक बना कर रखा था इन सभी से आंदोलन को वापिस लेने के लिए जबरदस्ती वीडियो बनवाया गया जब ये कैथ थे तब ग्रेमंत्री ये दावा कर रहे थे कि इन्होंने अपनी मर्जी से आंदोलन को खत्म करने की बात कही है जब मामला खुला तो प्रदर्शनकारियों का गुस्सा और भड़क गया इससे पहले शेख हसीना ने रविवार को सेक्योर्टी काउंसिल के अमर्जेंसी मीटिंग बुलाई थी जिसमें आरोप लगाया कि आंदोलन कारी वार्ता की धेबल पर आये विपक्ष आंदोलन की आड में हिंसा कर रहा है इस बीच शात्र आंदोलन के कॉडिनेटर नाहिद इसलाम ने एलान किया कि मंगलवार को प्रस्ताविट ठाका मार्च अब सोमवार को होगा अब सड़कों पर ही फैसला होगा मीरपूर से हजारों चात्रों ने कूच किया पुलिस ने रोकने की कोशिश की और हिंसा भड़क गए आपको आगे दिखाएंगे कि क्यों जल रहा है बांगलादेश क्या है इसकी असली वज़त उससे पहले उस चेहरे को देखिए जो इस अंदोलन का चेहरा माना जा रहा है नाम है नाहिद इसलाम इसलाम धाका युनिवस्टी का स्टूडेंट है उसने पुलिस पर आरोप लगाया कि 20 जुलाई की सुब़ उसे उठा लिया गया हलाकि पुलिस ने इससे इंकार किया इसलाम के गायब होने के 24 घंटे बाद उसे एक पुल के नीचे बेहोशी की हालत में पाया गया उसने दावा किया कि उसे तब तक पीटा गया जब तक वो बेहोश नहीं हो गया असल में बांगलादेश में आर्ट भड़की ही है छात्रों की विरोध प्रदर्शन बाली लेकिन अब इसमें विपक्षी पार्टियां भी शामिल हो चुकी है शेख हसीना प्रदर्शन को कुचलने की कुशिश करती रही और मामला विगरता चला है अब आलम किये हैं कि बांगलादेश धूध धूध कर जल रहा है बांगलादेश में हिंसक विरोध प्रदर्शनों की बीच भारत में अपने नागरिकों के लिए अडवाईजरी जारी किया है विदेश मंत्राले ने बांगलादेश के ताजा हालातों को देखते हुए भारती अनाग्रिकों को अगले आदेश तक बांगलादेश की आत्रा ना करने की सक्त हिदायत दिये। भारत की विदेश मंत्राले ने बांगलादेश में मौझूद अपने नागरिकों के लिए help line नंबर भी जाड़ी किया है। बांगलादेश में कानून विवस्था की स्थिती को देखते हुए बांगलादेश सीमा पर हाई अलर्ट जारी किया है। पश्चिम बंगाल की बांगलादेश बॉड़र पर बियासेट ने चौकसी बढ़ा दी है। बांगलादेश का क्या होगा इस सवाल का जवाब फिलाल किसी के पास नहीं है। बस तस्वीरे दिख रही है। बांगलादेश की। बांगलादेश की।